हेलो गाईज वेलकम बेक तो माई निव ब्लॉक तो कैसे हैं आप लोग आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं फिर से रीवा और अभी हम भुपाल से आ रहे हैं भुपाल की टेन मतलब आप टाइम से पहुंच गए हैं 8-10 हो रह अब अब आधेस किया है तो चले थोड़ा बात कर लेते हैं क्या है और कुछ समान वगारा भी लाना है तो चले चलते हैं तो आज फाइनली दो दिन बाद आ रहे हैं घर लंबा टूर हो गया था मतलब आना जाना इस तमय दो तीन दिन से मतलब एक सब्सक्ताय से मेरा आना कर लगा था अभी के छलिए चलते हैं तिलाल समी लोग आ जा रहे हैं कि मुगा इस तो निकलाया हूं अपनी वायक रखके गया था पर सुज में अंगे स्वोन है तो बाहिक रहें लोगा था तो चले हम चलते हैं तो चले हम चलते हैं ह। मेरे कुपंदा मेठ आये हुए और मैं बैठा हूं मम्मी जी के पास और यह बैठी मातास ही हमारी और ठीक है दोस्तों तो अब हम सोच रहें बाल और कटा ले भूम आये हैं तूर हमारा हो चुका है कुपरेश्वर धाम भूम लिये हैं और इससे बहुत मनने मेरा आना जाना ह हो गया दो तीन बार लिए गाई चलते हैं बाल कटवा के आते हैं है मेरी घड़ी खड़ी हुई है तो है तो हाई दुकान दुकान बंद है यार ना जी दुकान कहीं बंद है करें है तो ज़िए है इसे पार अरुप करते हैं राजूभाई को एक है मेरी बात तो हो गई है राजूभाई से आ रहे हैं अभी तो बंद है शभी दुकान के लिगए आप अब उनको दस मिनट घर से आते हुए लगेगा तो चले ठीक है बाल गएरा कटवाते हैं फिर निकलेंगे घर तो गाइज मैं नहाद हो करके हो चुका हूं रेडी और आ गया हूं मंदिर बजरंग वली आज है मंगलवार और आज मंगलवार के दिन तो मैं बजरंग वली कि यहां जरूर ही जाता हूं तो यह हमारे गाओं की मंदिर मैंने आपको पहले भी दिखाया है तो चलिए अब हम पूजा पार्ट करेंगे यह हमने पूजा का समान भी लिया हुआ है फूल और पानी योगारा सब है तो चलिए करते हैं पूजा फिर इसके बाद चलते हैं घर फिर मिलते हैं आप लोगोशे सो गाई साम के बज रहे हैं चै और अभी मैं मतलब एक गंटा पहले उठा और एक काम मेरे को बन गया है अब यह नहीं का जो कोचिंग पढ़ाती थी दो बच्चों को तो अब मेरे उपर आ गया तो मैं पढ़ाऊंगा हो गया तो चलो ठीक है और यह बैठी में मम्मी स्री ह हमारी यह सुन रही है भागवत वगएरा कुछ तो क्या ममे जी हाल चालम सब बढ़ियां तो चलिए ठीक है आज का हम ब्लॉग यहीं इंड करते हैं और आप आप सभी को ब्लॉग पशंद आया होगा पशंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तब तके लिए थैंक्यू सो मच